अब जब WWE इंडिया आई थी तो रिया रिप्ली का स्पोर्ट्स कीड़ा के साथ इंटरव्यू होता है। इसके अंदर बहुत सारी बातों के बारे में वो बात करती हैं एंड वो फेस करना चाहती है रेटेड आर सुपरस्टार Edge को एंड रे मिस्टेरियो को। वो कहती है कि जजमेंट डे का लीडर पहले था एज और जो है रिया रिप्ली कहती है कि मामी किसी की जो है लीडरशिप के नीचे काम नहीं करना पसंद करती, इसलिए जो है जजमेंट डे के जजमेंट डे से बाहर निकाला एज को एंड अब वो जो है अभी भी एग्रेशन फील करती है एज के अगेंस्ट एंड इसीलिए वो जो है एज को फेस करना चाहती है एंड वो जो है फेस करना चाहती है रे मिस्टेरियो को भी। और जब उनसे सवाल पूछा गया कि डोमिनिक के कान के अंदर Rhea रिप्ली क्या चीज़ कहती है, तो इस सीक्रेट के बारे में उन्होंने कहा कि वो हमारा सीक्रेट है, वो इस चीज़ को रिवील नहीं करना चाहती, लेकिन जो भी है वो जो है काफ़ी कमाल की चीज़ है एंड वो काफ़ी स्पाइसी स्टफ़ है, जो कि कुछ रिया रिप्ली के ये वर्ड्स होते हैं। साथ ही में रिया रिप्ली ने जो है बात करी अपने मेल ड्रीम अपोनेंट्स की, तो उन्होंने एज का भी नाम लिया और साथ ही में रैंडी ऑर्टन के बारे में उन्होंने ये कहा कि बहुत सारे लोग चाहते हैं कि रैंडी ऑर्टन आ जाए जजमेंट डे में, या फिर वो जो है मुझे पीछे से आके अटैक कर सकता है, मुझे आर के ओ हिट कर सकता है, लेकिन ऐसी कोई चीज़ नहीं हो सकती क्योंकि जो है रैंडी ऑर्टन जो है मामी पर अटैक नहीं कर सकता। तो ये फ़िलहाल कुछ रिया रिप्ली ने अभी बातें कही है अपने इंडिया के, जब वो आई थी इंडिया में तो उन्होंने जो स्पोर्ट्स कीड़ा के साथ इंटरव्यू दिया एंड इसके अंदर रिया रिप्ली ने ये फ़िलहाल कुछ बातें वगैरह कही है। बाकी ये जो सुपरस्टार स्पेक्टेकल था ये हमें इंडिया में भी दिखाई देने वाला है, लेकिन इसके बारे में थोड़ी देर में हम लोग बात करते हैं। लेकिन ये फ़िलहाल कुछ रिया रिप्ली ने बातें कही है। और सेथ रॉलिंस का भी इंटरव्यू होता है, मतलब बेसिकली वो कल आए थे द बम्प शो के ऊपर और इसमें वो जो है बहुत सारी बातें करते हैं। वो अपने मेनली इंजरी के बारे में बात करते हैं। जब शिंस्के नाकामुरा के साथ उनकी भी राइवलरी चली थी, वो कहते हैं नाकामुरा वो पहला बंदा था जिसने मुझे इंजरी पे टारगेट किया, बैक पे टारगेट किया। बहुत सारे लोगों को उनके मैसेज वगैरह आए कि तुम इसे जो है लाइटली मत लो, ये जो है क्या चीज़ें तुम्हारे साथ चल रही है और ठीक हो तुम या फिर नहीं। बहुत सारे मैसेजेस वगैरह आए, लेकिन उनका कहना है कि मैं स्टिल ठीक हूँ और मैं काफ़ी अच्छा हूँ, मैं फ़ाइन हूँ और अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है इंजरी से। बाकी वो कहते हैं कि अभी डरने वाली कोई बात नहीं है क्योंकि जो चैम्पियनशिप है वो काफ़ी सेफ़ और अच्छे हाथों के अंदर है। तो ये फ़िलहाल कुछ कहना है। डेफिनेटली वो जो है सेथ रॉलिंस ने कहा कि उनको अभी भी स्टिल पेन फील होता है बैक में, अभी भी बैक की उनकी थोड़ी सी प्रॉब्लम है, लेकिन वो फिट है अभी और अभी के लिए फ़िलहाल जो रॉलिंस के साथ अच्छी चीज़ें चल रही है। तो ये फ़िलहाल कुछ द बम्प शो के ऊपर अपने सेथ रॉलिंस कहते हैं। बाकी सेथ रॉलिंस ने जो है बेकी लिंच के बारे में भी बात करी, जब उनसे पूछा जाता है इंटरव्यू में कि बेकी लिंच ने एनएक्सटी वुमेन्स चैम्पियनशिप जीती तो इस पर क्या कहना है सेथ रॉलिंस का, तो सेथ रॉलिंस कहते हैं कि पिछले वीक के अंदर उन्होंने जो है उनको काफ़ी अच्छा लगा, बैकी लिंच जीत गई एंड उन्होंने कहा कि पिछले हफ्ते वो बस देख ही रहे थे कि बैकी लिंच जो है उनकी अमेजिंग टैलेंटेड जो है वाइफ जीत गई और बन गई new N X T women's champion और ये जो है उनकी ट्वेल्व आवर्स की ट्रीट भी थी। तो ये फ़िलहाल कुछ सेथ रॉलिंस बातें कहते हैं कि उन्होंने जो है उनकी टैलेंटेड वाइफ को एंजॉय किया N X T women's champion बनते हुए और ये फ़िलहाल कुछ सेथ रॉलिंस ने कल the bump show के ऊपर बातें कही है। तो ये फ़िलहाल कुछ बातें हैं और ये कुछ सेथ रॉलिंस बातें करते हैं अपने रिसेंट के इंटरव्यू के बारे में। और अब मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरीके से सुपरस्टार स्पेक्टेकल को इंडिया में देख सकते हो, क्योंकि ये आने वाला है इंडिया में और सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर ये आने वाला है। दो अक्टूबर को रात को सात बजे आएगा। सुपर धमाल जो होता है इसका नेम चेंज करके नमस्ते इंडिया WWE करने वाली है एंड तब आपको दिखाई देने वाला है सुपरस्टार स्पेक्टेकल इवेंट जो कि होने वाला है। हमें टेलीकास्ट होता हुआ दिखाई देगा इंडिया में सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर और ये जो है बातें कंफर्म हो चुकी है। और अब आप देख सकते हो इंडिया के अंदर टेलीविज़न पर WWE का सुपरस्टार स्पेक्टेकल जो कि काफ़ी कमाल का हुआ था। और अब हम बात करते हैं Jade Cargill के बारे में, तो इनके बारे में ये बात है कि वो इस हफ्ते जो है ऑरलैंडो की परफॉर्मेंस सेंटर में जो है विजिट कर जाएंगी एंड उनका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो चुका है AEW के साथ एंड वो आएगी। एंड डेव मेल्जर ने इसके बारे में एक और बात ये करी कि मनी की कोई प्रॉब्लम नहीं है, मनी भी उनको अच्छा पे करेगी WWE एंड उनको काफ़ी अच्छा पुश भी WWE देने वाली है एंड उनको काफ़ी अच्छे एक बिग डील में WWE देख रही है और उनको जो है WWE सीधा मेन रोस्टर पर लाने वाली है। ड्रू मैकिंटायर की बात करते हैं तो अगले साल Drew McIntyre and Kevin Owens दोनों के लिए ही काफ़ी तगड़े प्लान्स है, क्योंकि WWE इन दोनों का हील टर्न करवाने का प्लान कर रही है और अगले साल 2024 में इन दोनों के लिए काफ़ी WWE के अच्छे बड़े प्लान्स हैं एंड WWE इन दोनों को एज ए हील सुपरस्टार बदलने वाली है बेबी फेस से, तो काफ़ी मज़ा आने वाला है। और ड्रू मैकिंटायर को और केविन ओवेंस को अगले साल तो डेफिनेटली वर्ल्ड चैंपियनशिप मिलनी चाहिए और केविन ओवेंस को काफ़ी अच्छे से यूज़ करना चाहिए WWE को एंड एटलीस्ट उनको वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप जितवानी चाहिए। बाकी अब देखते हैं और मैकिंटायर और अपने केविन ओवेंस के लिए WWE की काफ़ी बड़ी बड़े प्लान है अगले साल के लिए। अब देखते हैं क्या चीज़ें होती है। और WWE का आपको एक फॉर्मेट अगर आपको याद होगा जो कोविड के टाइम पर जब पैंडमिक चल रहा था तो इसके अराउंड WWE Thunderdome era में जब थी तो WWE ने बीच में एट के कैमरास का यूज़ किया था। काफ़ी कमाल के शॉट्स वो लगते थे एंट्रेंस के, सारा बैकग्राउंड ब्लर होता था एंड काफ़ी कमाल का ये जो है एंट्रेंस लगता था। और WWE अभी फ़िलहाल इसी चीज़ को वापस लाने वाली है और साथ ही में ड्रोन शॉट्स भी WWE जो है अब जो है ड्रोन्स का एंड एट के कैमरास का यूज़ भी करने वाली है आने वाले टाइम में पेपर व्यूज़ वगैरह में। बाकी अगले साल 2024 में ऑस्ट्रेलिया के अंदर WWE जाने वाली है अपने नेक्स्ट शो के लिए, तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। शायद WWE सऊदी अरेबिया के लिए जा सकती है, मतलब एलिमिनेशन चेंबर शो वहाँ पर WWE कर सकती है, तो ये काफ़ी कमाल की चीज़ है। मिशन चेंबर WWE कर सकती है वहाँ पर। बाकी आखिर में बात करते हैं अपने बटिस्टा के बारे में, तो हॉलीवुड के मेगा स्टार द रॉक आ चुके हैं, जॉन सीना WWE में है, तो क्या तक अपने बटिस्टा का रिटर्न हो सकता है? तो खुद बटिस्टा ने बात करी कि वो WWE के अंदर आ सकते हैं, वो डेफिनेटली रिटायर तो हो चुके हैं, लेकिन वो जो है ओपन है आने के लिए भी सेगमेंट वगैरह के लिए, तो वो इंटरेस्टेड दिख रहे हैं। उन्होंने रिसेंट के इंटरव्यू में बातें कही है। तो डेव बटिस्टा भी रेडी है, उनका भी WWE शायद रिटर्न करवा सकती है, वो खुद से तो रेडी है। बाकी अब देखते हैं क्या WWE जो है बहुत सारी कमाल की चीज़ें कर पाती है या फिर नहीं। और इस साल तो काफ़ी कमाल की WWE में रिटर्न्स हो रही है। और अब देखते हैं क्या डेव बटिस्टा का भी एक कमाल का कमबैक फिर एक बार होता है या फिर नहीं। एटलीस्ट एक टाइम के लिए तो हो सकता है, एक वन टाइम रिटर्न अटैक वगैरह कर सकते हैं या फिर प्रोमो वगैरह हो सकता है। बाकी अब let's see क्या चीज़ें होती है। एंड फिलहाल आज की वाली वीडियो बस इतनी सी थी, एंड मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।